श्रिनात क्रियेशन में आपको आस्वागत है अगर आपको मेरे से भी पसंद आए चलो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और न्यू नॉटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन दबाईए हेलो फ्रेंट्स आज हम तुरई पात्रा की सबजी बनाने वाले हैं यह बनाने के लिए सबसे पहले हमें 500 ग्रम जितनी तुरई लेनी है तुरई की हमें छिलके निकाल देने है तो पिलर की मदद से हमें इसके छिलके निकालने है तुरई हमेशा आपको ध्यान में रखना है अब आप स्कव्चिल फॉरा देना है और फिर अकलना है अब हमेगे स्क्वेश सबस्ट के लिए सबसे पहले ग्रीन पेस्ट बनानी है तो इसके लिए 3-4 गार्लिक लिए हैं अगर आप गार्लिक नहीं खाते हैं तो स्कीप कर दें ग्रीन चिली मेंने फोर्टू फाइल लिए हैं यह आप आपकी सबसे कम ज़्यादा ले सकते हैं और वन इंच इतना चींजर डालना है अब इसमें हम पोश क्यूवी वनफोर्थ कप जितनी कोरियंडर डालेंगे इससे फ्लेवर भी अच्छी आती है और हमारी जो सब्जी है वह एकदम क्रीन कलर की बनती है तो कोरियंडर वनफोर्थ कप मेंने डाली है आप इससे ज्यादा भी टाल सकते हैं अब इसमें हम टू टे हम मींट लिष टालेंगे वनफोर्थ कप मेंटली इसका में यृत वहर बहुत ही आइती है और कलर्भी करीन आता है अब इस पे हम वाटर हें की थोड़ा सा पानी डालना है इसकी पेश्ट बनाने की लिए अम्हें जितना ज़रूरी है उतना ही पानी डालना है और इसकी एक म्हाइल डाला है इसमें हमें क्यूमिन सीट्स और मस्टर्ड शीट्स शाले एक यह मैंने 1-4 तीज़फून डाले हैं और जब यह अच्छे से चटक जाए तब लाश में इसमें बंद्पू टीस्पून चीतनी हमें इसमें हिंग डाल देनी है और हमने जो तूरई जो कट करके रखी थी और ग्रीन पीस भी जो निकाल के रखे थे वो दोनों इसमें हमें डाल देने हैं यह दोनों सब्जी अनकु करक दालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे की व्लेम को हमें वास्ट ही रखना है सोडा डालने से चो तूरे यह वह एक्दम सोफ्ट हो जाती है सब्सची और हमारी सब्सची एक तम ग्रीन कलर के भी बनती है तो पिंच इतना सोडा डालना है अब इसमें हम 15 तीस्प जितने हमें करम मसाला ढालना है जब मसाले अच्छसे से सोती हो जाए पर तो पानी में पर हमें हमिन कोटना बिए अच्छ से हम पाणी परनी नहीं अय। अब इसमें मेंने वन ग्लास इतना पानी डाला है और इसे अब हमें डखके पकाना है केस की फ्लेम को हमें फ्रास्ट रखना है बीच बीच में ये सब्जी को हमें हिलाते रहेना है ताकि इसमें जो मसाले है वो नीचे पेटना जाए और जब सब्जी आधी कोख हो जाए तब हमें जो ग्रीन पेस्ट हमने ग्राइंड करके रखी थी इसमें डाल देनी है त्यान में रहें ग्रीन पेस्ट को हमें मिडल में तो फिक और जाएगा सब्सक्षर ने सब्सक्राइबाइबियो दालेगा और लास सैपने मासले का सकता र मेद अंधर बैठे गासेट नहीं यूण में बिश्चच को हमें मिडल में हिए को सकी यह सोल्ट और सब्सदाइब स्कीर अब इसमें दाला इसमें हम सौंट और शुगर डालेंगे लेकिन सौयगर को भीन स rifi relentless कि MP3 है क्योंकि शेद दालने वांरे उसमें भी कि इसमें दíb या dauर जॉडर्डे देरे ताहीं अब हमें गेज की फ्रेम को फास्ट नहीं रखना है ग्रीन पेज टालने के बाद गेज को आप स्लो और मीडियम रखें फास्ट पे आप ना रखें कर सकते हैं और यह सबसारे के लिए पात्र बात्र सकते हैं और इसकी है चिनिंड में और कटरोचे कर हैं और यह सबी को हमें अच्छे से मिक्स करना है और स्लोग इसमें ठक्के पकाना है त्याकि इसमें जो रसा या ग्रेवी है वह पात्रा के अंदर अच्छे से एब्जॉब हो जाए तो इसकी फ्लेम को स्लोग रखना है यह पूर मिनिट के बाद हम चेक करते हैं देखे फ्रेंड गेस की फ्लेम भी हमने स्लो रखी है और जो इसमें जो ग्रेवी ती जो रसा था वह और पात्रा दोनों एक दूसरे में अच्छे से मर्ज हो गई है पात्राने उसकी जो ग्रेवी है उससे अच्छे से एब्सोब कर अब इसमें हम नास्ट में को डिल डालेंगे और एक बार लाष्ट टर करेंगे वह हमारी सब्झी तयार है पूरी सब्झी ओजाने के बाद लाष्ट में इसमें वन टीसमुं चितना प्योर देशी गी डालना है ज्यान में रहे यह अप्शनल है लेकिन इससे इसकी फेल्ए और शाइनिंग दोनों बढ़ जाती है और इसे एक्टम हल्स के से करना है क्योंकि सब्जी हमारी ओड़ेडी कुक हो गई है ज्यादा एक्दम करेंगे तो हमारे पात्रे है वह एक्दम छुटे पड़ जाएगे तो यह से अच्छे से स्टार करके अब इसे हमें करमा करम सव कर करना है तो यह सब्जी हमारी एक्दम रेड़ी है आप इसे पार्टी में या फेस्टिवल में कहीं भी आप सव कर सकते हैं यह हमारी घुजडाती यूंद्या जैसे ही लगती है रेसिपी अएपधि त्यार है और इसे हमें करमा करम सव करना है देखे फ्रेंड जीतनी दिखने मेंसुंदर है घेश में अच्छी बनी है और यह चाहिए पारे मास मिलता है तो उन्द्या हम सिव विंटर में बना सकते हैं लेकिन यह सब्जी को आप पूरे साल बर कभी भी आप बना सकते हैं सकते हैं ताप इसे आप चरू किचिये पे से刚shoné किसे करना है यह सब्जी आप चरू किजें यह तlaub है यह in प्रोटी और पूरी पराथा दाइस किसी के भी सब्जय साथ कर सकते हैं पूराई पातरा की सब्जी आप बनाईए और आपके अनुबविख कीजिए झाल झाल